Hello everyone, welcome to online study zone. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में जो कि हाल ही में अपडेट हुई है। तो सबसे पहला जो आप न्यूज़ देख रहे हैं वो है जोंजी बीनी टूंजी बनी है मिस यूनिवर्स 2019, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि ये तो न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में आपको बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कि ये जो जोजी बीनी टूंजी जो है वो किस देश से बिलोंग करती हैं, तो ये दक्षिण अफ्रीका की हैं, ठीक है फ्रेंड्स। दक्षिण अफ्रीका की जोंजी बिनी टुंजी को अमेरिका के अटलांटा में ताज पहनाया गया, देख सकते हैं स्क्रीन पे ताज पहनाया गया और आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। और ये एक इंपॉर्टेंट हो सकता है कि 68, ठीक है, यानी कि अड़सठवें मिस यूनिवर्स का खिताब इन्होंने जीता है, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं आपको बता दूं कि उप विजेता कौन रही, तो उप विजेता रही मेडिसन एंडरसन, ठीक है, मेडिसन एंडरसन उप विजेता रही। और अगर आप देख रहे हैं स्क्रीन पे जो इनको ताज पहना रही है वो कौन है, तो ताज पहनाने वाली जो थी 2018 की जो मिस यूनिवर्स थी कैटरीना ग्रे, ठीक है। 2018 की जो मिस यूनिवर्स थी कैटरीना ग्रे, इन्होंने ये ताज पहनाया, ठीक है। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे इन्होंने ये ताज पहना रही हैं, तो इस तरह से आप इनको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए ये तो हो गई, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। अगला न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सैटेलाइट दुची फैट थ्री का श्रीहरिकोटा से किया जाएगा प्रक्षेपण। अब देखिए बात करते हैं दुची फैट जो थ्री है ये जो किस देश का सैटेलाइट है, तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले आप सैटेलाइट देख लीजिए, ये सैटेलाइट ये रहा, ठीक है, डूची थ्री सैटेलाइट ये इस तरह से कुछ दिखता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए डूची फैट थ्री जो उपग्रह है ये इजराइल का सैटेलाइट है, ठीक है, इजराइल के द्वारा बनाया गया, इजराइल के जो छात्र हैं इन्होंने बनाया, ठीक है। तो वो किस स्कूल के छात्र हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, हार्जिलिया साइंस सेंटर और सार हेनेगेव हाई स्कूल के दो छात्रों के द्वारा, ठीक है, यहाँ पे छात्रों के द्वारा संयुक्त रूप से विकास किया गया इस सैटेलाइट का, ठीक है फ्रेंड्स। तो इन दो आपको याद रखना, क्लियर। अब मैं अब बात करता हूँ कि ये जो सैटेलाइट है इसका वजन कितना है, तो ठीक है 2.3 केजी इसका वजन है। और इसको कहाँ से लॉन्च किया जाएगा, तो श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी सेकेंड न्यूज़। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में। तो देखिए थर्ड पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको याद रखना है। WADA ने रूस को चार साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेलों से प्रतिबंध कर दिया है, बैन लगा दिया, ठीक है। देखिए विश्व डोपिंग एजेंसी जो WADA है, आपको पता होगा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी जो है, रूस पर 2020 के टोक्यो ओलंपिक और 2022 के जो बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक होने वाला है, साथ ही साथ जो विश्व चैंपियंस, जितने भी विश्व चैंपियनशिप होंगे, यानी कि अलग-अलग खेलों के अन्य विश्व स्तरीय जो खेल होंगे, सभी से प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए रूस को बैन कर दिया गया, ठीक है, चार साल के लिए, ये ध्यान रखिएगा। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स, रूस की जो डोपिंग एजेंसी है उसके पास WADA के खिलाफ जो ये सजा दी गई है, WADA के खिलाफ अपील करने के लिए अभी 21 दिन का मौका दिया गया, ठीक है, 21 दिन का समय है रूस के पास, ठीक है, इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। अब देखिए बात करते हैं WADA के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी, जैसे कि WADA के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो सर ग्रे रीड वर्तमान में WADA के अध्यक्ष हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पे, तो मॉन्ट्रियल कनाडा में, ठीक है फ्रेंड्स। WADA का जो हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में। इसकी स्थापना कब की गई थी, तो 10 नवंबर 1999 ईस्वी को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा नेक्स्ट न्यूज़ क्या बन के सामने आया, मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। जैसे कि आज है 10 दिसंबर, 10 दिसंबर और आज विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ से हमेशा दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो ये 10 दिसंबर 1948 ईस्वी को इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये अस्तित्व में आ गया था। 2019 की थीम पूछा जा सकता है, तो इसका दो हज़ार थीम, 2019 की जो थीम है याद रखना है, youth stand up for human right, youth stand up for human right, ये 2019 की थीम है। ये फ्रेंड्स आपको याद रखना है। यहाँ पे मैंने पिक्चर लगा रखा, आप देख सकते हैं ह्यूमन राइट डे 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैंने आपको चार ऐसे न्यूज़ दिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी तरह की अगर आप और भी करंट अफेयर्स के रेलेवेंट न्यूज़ प्राप्त करना चाहते हैं आपके एग्जाम्स के अकॉर्डिंग, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बिल को ऑन कर सकते हैं ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.